नमस्कार, CineMahaul में आपका स्वागत है। आज तेलुगु फिल्म जो कि हिंदी में भी डब होकर रिलीज हुई है, दशहरा का रिव्यू। इसके निर्देशक SrikantOdela हैं। बात आगे करूं इसके पहले मैं चाहूंगा कि आप CineMahaul को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को देखने के बाद तो जरूर ही कर लें और घंटी बजा दें। इन दिनों एक्शन फिल्मों की भरमार है। हिंदी में भोला आई है और इसी हफ्ते जो फिल्म रिलीज हुई है वह है दशहरा। अंग्रेजी में इसे दशहरा लिखा गया है, वास्तव में यह दशहरा है और दशहरा की माइथोलॉजी से यह फिल्म जुड़ती है कहीं ना कहीं। तेलुगु के साथ साथ अन्य दक्षिण भारतीय भाषाओं की फिल्मों में संस्कृति और परंपरा को बहुत अच्छे तरीके से पिरोया जाता है कहानी के अंदर। कांतारा में भी हमने देखा था और अभी दशहरा में भी हम इसे देखें। इस फिल्म के नायक नानी हैं। नानी आमतौर पर बॉय नेक्स्ट डोर की भूमिकाएं करते रहे हैं, लेकिन पहली बार वे एक्शन फिल्म में आ रहे हैं और एक्शन भी क्या जानदार एक्शन उन्होंने किया है। यह फिल्म देखते हुए आ, हिंदी फिल्मों के उन नायकों को शर्म आनी चाहिए जो एक्शन फिल्म के नाम पर सिर्फ टेक्निक और बाकी कंप्यूटर जनित इमेजेस दिखाया करते हैं। नाइन्टीज़ की कहानी है और एक कोयला खदान की बस्ती है वीरलपल्ली नाम से, तेलंगाना के आसपास। वहाँ की यह कहानी है। उस गांव में, उस ठहरे हुए गांव में ज़्यादातर लोग शराब पीते हैं और खदान का काम करते हैं, खदान में चोरी करते हैं। वहाँ वेनिला नाम की लड़की के साथ धरणी और सूरी दोनों प्रेम करते हैं। धरणी उतना मुखर नहीं है, वह खुलकर अपनी बातें नहीं कह पाता। सूरी इसके उलट बहुत ही मुखर है और वह अपनी बात कह देता है। वह वेनिला से अपना प्रेम जाहिर कर देता है और दोनों की शादी हो जाती है। इस बीच वे जवान हो चुके हैं। जवान होने के साथ जो घटनाएं घटती हैं उनके आसपास, समाज में, सरपंच के चुनाव में, इन सारी चीज़ों से वे सारे जुड़े हुए हैं। फिल्म का क्रक्स ये है कि इन तीनों के बीच जो एक संपर्क और संबंध बनता है, वह संबंध आगे चलकर कैसे विकसित होता है और उसी पर यह पूरी कहानी निर्भर करती है। लेकिन इसके पीछे समाज की अपनी राजनीति है और सरपंच का अपना एक मुखौटा है जो वह समय आने पर जाहिर करता है।
यह फ़िल्म पूरी तरह से एक्शन फ़िल्म है और थोड़ी रॉ है और चूँकि ग्रामीण इलाके में बनाई गई है और दक्षिण का परिवेश है, आंध्रा का परिवेश है, इसलिए हिंदी दर्शकों को फ़िल्म देखते हुए थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। उनको विजुअली ये चीज़ें उतनी प्रभावित नहीं कर पाते हैं। लेकिन इससे परे जाकर अगर आप यह फ़िल्म देखेंगे तो कहानी का क्रक्स पता चलेगा और आप धीरे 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 फ़िल्म में इन्वॉल्व हो जाएँगे। घटना आगे बढ़ती है और वेनिला ने सूरी से शादी कर ली है, लेकिन सूरी की हत्या हो जाती है और इसके बाद वेनिला का वैधव्य फ़िल्म का एक मुख्य हिस्सा है, जिस पर सरपंच की नज़र है। यहाँ धरणी सामने आता है और किस प्रकार से वह वेनिला का दोस्त बनकर उसकी ज़िंदगी में आकर उसे मंगलसूत्र पहनाकर न सिर्फ़ उसकी रक्षा करता है, बल्कि समाज से उस रावण को भी समाप्त करता है, जो उस पूरे इलाके में अत्याचार का प्रतिरूप बना हुआ है। यह फ़िल्म इसी छोटे से माहौल को लेकर चलती है और आगे बढ़ती है। चूँकि फ़िल्म में संस्कृति और परंपरा की बात भी जोड़ी गई है, इसलिए यह फ़िल्म आम एक्शन फ़िल्मों से थोड़ी अलग हो जाती है और एक कहानी सी बनती नज़र आती है, जहाँ पे एक खास परिवेश, एक खास संदर्भ, एक खास इलाके की कहानी हम देख पाते हैं। यह अच्छा है कि दक्षिण की फ़िल्में डब होकर हिंदी में एक ही दिन एक ही साथ रिलीज़ हो रही हैं और हिंदी दर्शकों को भी लुभाने की कोशिश कर रही हैं। पिछले साल हमने देखा कि किस प्रकार से दक्षिण की फ़िल्मों ने हिंदी फ़िल्मों के दर्शकों के बीच व्यापार किया। यह फ़िल्म उसी कड़ी में आगे की फ़िल्म है। अगर आपके शहर में यह फ़िल्म लगी है तो ज़रूर जाकर देखें और नानी के अभिनय को देखें। नानी कितने शानदार एक्टर हैं, उनके साथ DikshitShetty हैं, उनके साथ कीर्ति रमेश हैं और एक अनोखे किरदार में मलयालम फ़िल्मों के स्टार शाइन टॉम चाको हैं। इन सभी के अभिनय ने इस फ़िल्म को पुरजोर बना दिया है और बहुत ही प्रभावशाली बना दिया है। तो मेरी जो सिफारिश होगी कि आप इस फ़िल्म को ज़रूर देखें। तेलुगु की मूल फ़िल्म हिंदी में डब होकर रिलीज़ हो रही है। हाँ, एक शिकायत मेरी है, जब फ़िल्में डब की जाती हैं, अडॉप्ट की जाती हैं, उनमें भाषा की संगति नहीं बन पाती है। इस फ़िल्म में भी एक साथ मुंबईया लैंग्वेज भी है, थोड़ा सा पुरबिया टच भी है, थोड़ी सी हिंदी भी है और थोड़ा सब कुछ है। इसलिए मैं लेखकों से आग्रह करता हूँ कि जब भी वे ऐसी फ़िल्में अडॉप्ट करें तो उसकी भाषा पर थोड़ा ध्यान दें, उसके संवादों पर थोड़ा ध्यान दें, वहाँ भी माहौल पैदा करें तो बात और बड़ी हो सकती है। बाकी टेक्निकल दिक्कतें थोड़ी सी हैं, खास करके डबिंग की, जहाँ लिप सिंकिंग नहीं हो पाती है, वहाँ थोड़ा सा अनमना सा लगता है।
बाकी आप फ़िल्म देखें और CineMahaul को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।